हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Quicker Study में। मैं कुमार बेस्ट। इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों आपके यहाँ पर कराऊंगा आर्मी टेक्निकल के दोस्तों क्वेश्चन पेपर। यहाँ पर दोस्तों आपको एक पार्ट मिलेगा पहला वाला, इसमें दोस्तों आपको यहाँ पर भौतिक के क्वेश्चन मिलेंगे, अर्थात आपको physics के दोस्तों महत्वपूर्ण क्वेश्चन मिलेंगे। इत्मीनान से आप देखिएगा इन क्वेश्चनों को दोस्तों और इनको तैयार कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए, शुरू करने के पहले छोटी सी एक दरख्वास्त करना चाहेंगे दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा दोस्तों हमारी वीडियो को प्रथम पाने के लिए, क्योंकि आपको रोज़ ही मिलते हैं नई नई वीडियो एग्जाम के आधार पर और नए नए टॉपिक दोस्तों आर्मी के आधार पर। तो आइए शुरू करते हैं। इतना से आप देखिएगा दोस्तों वीडियो को आखिरी तक और इन क्वेश्चनों को नोट करते रहेंगे। एक कॉपी और पेन आप ज़रूर निकाल लेंगे, तभी आपको दोस्तों समझ में आ पाएगा। तो शुरू करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पर क्या है दोस्तों, यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन आप देखेंगे, दिष्ट धारा की आवृत्ति क्या होती है, अर्थात what is the frequency of DC. दोस्तों यहाँ पर देखिए पहले आपको पता होना चाहिए आपका दिष्ट धारा होती क्या है। धाराएं अर्थात दोस्तों करंट आपकी दो प्रकार की होती हैं दोस्तों, जिनमें पहली आपकी होती है प्रत्यावर्ती धारा, दूसरी आपकी होती है दिष्ट धारा। दिष्ट धारा में क्या होता है, देखिए जो आपकी डीसी करंट होती है, डायरेक्ट करंट होती है, इसमें यदि आप ग्राफ को देखते हैं तो इसमें दोस्तों दिशा बिल्कुल भी नहीं बदलती, इसमें लगातार एक आपको सीधी लाइन प्राप्त होती है। वैसे ही यदि आप दोस्तों प्रत्यावर्ती धारा को देखें तो प्रत्यावर्ती धारा लगातार अपनी दिशा बदलती रहती है दोस्तों, एक साइकिलिक आपको ग्राफ मिलता है। तो ये दोस्तों आपकी प्रत्यावर्ती एसी करंट है, अल्टरनेटिंग करंट है जो घूमने वाली है। ये दोस्तों हमारे घरों में भी आने वाली करंट आपकी प्रत्यावर्ती धारा ही होती है। और इसकी फ्रीक्वेंसी आप देखेंगे दोस्तों, अब देखिए फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है दोस्तों, आवृत्ति का मतलब होता है दिशा बदलना, मतलब कितनी बार दिशा एक सेकंड में कितनी बार दिशा बदली जा रही है। तो आप दिष्ट धारा में देखते हैं दोस्तों कोई दिशा नहीं बदलती, एक आपको सीधी लाइन मिलती है, तो इसीलिए इसकी आवृत्ति क्या होगी दोस्तों, जीरो, इसकी कोई आवृत्ति नहीं होती। लेकिन वैसे ही आप देखेंगे दोस्तों, यदि आप प्रत्यावर्ती धारा की बात करेंगे तो आपका एक सेकंड में दोस्तों पचास बार ये बदलती है दिशा को, तो इसीलिए इसकी फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी दोस्तों, पचास हर्ट्ज हो जाएगी। कभी क्वेश्चन आपका आता है तो पचास हर्ट्ज दोस्तों, पचास साइकिल आप कह सकते हैं, इतनी दोस्तों हमारे घरों में आने वाली प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति होती है। अब अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, दाब का मात्रक क्या होता है, आपको बताना है what is the unit of pressure. दाब आपको मालूम होगा दोस्तों, दाब बराबर आपका होता है, दाब बराबर आपका बल बट्टी क्षेत्रफल होता है दोस्तों, अर्थात एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला बल, एरिया, यहाँ पर आपका बल मतलब आपका फोर्स, एरिया मतलब आपका क्षेत्रफल मतलब एरिया। तो यहाँ से आप मात्रा निकालेंगे दोस्तों तो आपका आता है न्यूटन बट्टे मीटर का स्क्वायर। और वैसे ही दोस्तों पास्कल आपका द्रवों का और गैसों का मात्रक होता है दोस्तों, दाब मापने के लिए पास्कल का इस्तेमाल होता है। और वैसे ही दोस्तों बार जो है वायुमंडलीय दाब को मापने का यंत्र होता है। तो आप कह सकते हैं दोस्तों ये सारे के सारे आपके दाब के मात्रक हैं अलग अलग कंडीशनों में, तो आप सभी में टिक कर देंगे। आपको याद रखना है वायुमंडलीय दाब और आपका एक ये व्युत्पन्न है दोस्तों मात्रक, और पास्कल आपका द्रवों गैसों का। अगला क्वेश्चन आप पर देखिए दोस्तों, कोई वस्तु समतल दर्पण से दस मीटर की दूरी पर रखी गई है तो वस्तु का प्रतिबिंब दर्पण से कितनी दूरी पर बनेगा।
अर्थात an object put from mirror with distance 10 metre, what will be the image position from mirror. दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको समतल दर्पण में अभी आपको परावर्तन अपवर्तन में आपको बताया था दोस्तों, आपने वीडियो देखी होगी तो, और नहीं देखी होगी तो आप ज़रूर देख लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि अपवर्तन परावर्तन आपको टॉपिक देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि क्वेश्चन दोस्तों हम तब करते हैं जब हमारे टॉपिक क्लियर होते हैं। लेकिन यदि आप केवल क्वेश्चनों में ध्यान देंगे तो आपके क्वेश्चन कभी क्लियर नहीं होंगे, क्योंकि आपके कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन आपके बेस होते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको बताया था कि समतल दर्पण में क्या होता है, इमेज का आकार दोस्तों बिल्कुल उतना ही मिलता है आपको जितना आपका दर्पण है। और वैसे ही दोस्तों जितनी दूरी पर आपने रखा है, मान लीजिए आपने चार मीटर की दूरी पर रखा है दोस्तों, तो इमेज भी आपको चार मीटर की दूरी पर ही दोस्तों पीछे मिलेगी। तो ये आपका क्या होता है, इसका रूल होता है। तो यहाँ से आपको आपने पढ़ा होगा तो इसे आप डायरेक्ट बता देंगे कि दस मीटर दस मीटर पर रखा है तो दस मीटर पर ही आपकी इमेज आपको प्राप्त होगी। तो ऑप्शन नंबर आपका सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, रेडियो एक्टिवता के खोज करता है। आपको बताना है हुज डिस्कवर्ड रेडियो एक्टिविटी दोस्तों। पहले आपको पता होना चाहिए दोस्तों आपका रेडियो एक्टिवता होती क्या है। कुछ तत्व होते हैं दोस्तों जो क्या होते हैं, लगातार जिनका क्षय होता है, जो लगातार कुछ रेज निकालते हैं, जिनको रेडियो एक्टिव रेज कहते हैं दोस्तों। बहुत खतरनाक हार्मफुल होती हैं, तीन प्रकार की होती है, जिनमें अल्फा, बीटा और गामा आपकी तीन प्रकार की होती हैं। तो ये दोस्तों लगातार इनका तत्वों से निकलने के कारण इनका क्षय होता है, अर्थात इनका इनका डीके होता है दोस्तों। तो इसी को दोस्तों रेडियो एक्टिविटी कहते हैं। तो इसकी खोज किसने की थी सर्वप्रथम, हेनरी बेकुरल ने, या रॉन्टजन ने, या मैडम क्यूरी ने, या पियरे क्यूरी ने। ये दोस्तों यहाँ पर देखिए सर्वप्रथम फ्रांस के वैज्ञानिक हेनरी ने पता लगाया था दोस्तों, हेनरी बेकुरल ने पता लगाया था। तो ऑप्शन नंबर आपका ए वाला सही हो जाएगा। और बाद में दोस्तों मैडम क्यूरी और पियरे क्यूरी ने भी दोस्तों दोनों पति पत्नी हैं, इन्होंने भी दोस्तों पता लगाया था। और इसी के लिए दोस्तों इनको 1903 में नोबेल प्राइज़ भी मिला था। इन्होंने यहाँ पर रेडियम की और पोलोनियम की दोस्तों खोज की थी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, निम्न में से कौन सा सही नहीं है, which of which one is not correct. आपको नीचे आपको रिलेशन दिए हैं, इनमें से आपको बताना सही कौन सा वाला नहीं है। पहला आपको दिखता है दोस्तों एफ बराबर एम ए, दूसरा आपको दिखता है पी बराबर एम वी, तीसरा आपको दिखता है F one two equal to minus two F two one, और चौथा आपको दिखता है K equal to one upon two M V. अब यहाँ पर आपको क्लियर दिख रहा होगा दोस्तों, पहला वाला आपका जो है न्यूटन का गति का द्वितीय नियम है दोस्तों, सेकंड लॉ ऑफ मोशन है, बल बराबर force equal to mass into acceleration, अर्थात द्रव्यमान गुणा त्वरण। वैसे ही आप दूसरा देखेंगे दोस्तों, पी यहाँ पर आपका मोमेंटम है अर्थात संवेग है, तो संवेग बराबर आपका एम वी होता है दोस्तों, मास इंटू वेलोसिटी होता है, तो आपका दूसरा भी सही है। और वैसे ही दोस्तों आप तीसरा वाला देखेंगे तो ये आपका लॉ ऑफ मोशन का थर्ड लॉ है दोस्तों, न्यूटन का थर्ड लॉ है, प्रत्येक क्रिया के बीच में प्रतिक्रिया होती है, अर्थात आप जो भी रिएक्शन लगाते हैं उसकी एंटी रिएक्शन आपकी होती है, जैसा कि आपका तैरने में या फिर आप देखें रॉकेट के उड़ने में या फिर हमारे ज़मीन पर चलने में, तो सभी में दोस्तों यदि आपने एफ वन टू अप्लाई किया है तो माइनस एफ टू वन आपका आपके ऊपर अप्लाई होगा, तो ये आपका यहाँ पर हो जाएगा, ये भी सही है। और वैसे ही आप दोस्तों डी वाले को देखेंगे तो के यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी है दोस्तों, गतिज ऊर्जा है, तो गतिज ऊर्जा बराबर एक बट्टा दो एम वी स्क्वायर होता है, तो यहाँ पर आपका दोस्तों स्क्वायर होना चाहिए था, तो ये आपका रॉन्ग हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, भूस्थायी उपग्रहों की चाल क्या होती है? अर्थात आपको बताना है दोस्तों what is the speed of geostationary satellite. आपको दोस्तों यहाँ पर देखिए भूस्थायी या फिर आप कहें भूस्थिर उपग्रह के बारे में बताया था दोस्तों। ये दोस्तों यहाँ पर देखिए ग्रहों के चक्कर लगाने वाले होते हैं। खासतौर पर दोस्तों यहाँ पर भूस्थायी उपग्रह जो होते हैं पृथ्वी का चक्कर लगाते हैं दोस्तों पृथ्वी की कक्षा में। और यहाँ पर देखिए इनकी दिशा भी बिल्कुल वैसी ही होती है जैसे पृथ्वी घूमती है पश्चिम से लेकर पूर्व की ओर, ये भी दोस्तों पश्चिम से लेकर पूर्व की ओर घूमते हैं। और क्या होता है इनमें, ये भी दोस्तों एक चक्कर लगाने में 24 घंटे, जिस प्रकार से पृथ्वी रात और दिन में घूर्णन करने में दोस्तों 24 घंटे लगाती है, वैसे ये भी 24 घंटे में दोस्तों एक घूर्णन को करते हैं, तो इसीलिए इनको भूस्थायी उपग्रह कहा जाता है। अब यहाँ पर देखिए इनकी चाल क्या होती है दोस्तों, इनकी चाल 3.1 किलोमीटर प्रति सेकंड होती है। तो ऑप्शन नंबर आपका बी वाला सही हो जाएगा, 3.1 किलोमीटर प्रति सेकंड। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, पलायन वेग का मान पृथ्वी के लिए क्या होगा? आपको बताना है what is the escape velocity for earth दोस्तों। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, एस्केप वेलोसिटी का मतलब पहले आपको पता होना चाहिए पलायन वेग होता क्या है। पलायन वेग होता है दोस्तों, यदि आपको किसी उपग्रह को, किसी भी पिंड को दोस्तों पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के बाहर फेंकना है दोस्तों, तो इसके लिए आपको एक ऐसा वेग चाहिए जो इसको इसके बाहर ले जाए, तो वो एक दोस्तों आपका वो वेलोसिटी आपकी पलायन वेग कहलाती है किसी भी ग्रह के बाहर ले जाने के लिए। तो ये दोस्तों यहाँ पर देखिए, यदि आप अर्थ की बात करें, पृथ्वी की बात करें, तो पृथ्वी के लिए दोस्तों ये क्या मान होगा, 11 किलोमीटर प्रति सेकंड होगा या 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड होगा या 2.3 किलोमीटर प्रति सेकंड होगा या फिर आपका कोई नहीं होगा, नन ऑफ दीज होगा। ये दोस्तों आपका यहाँ पर देखिए 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड हो जाएगा दोस्तों। अर्थात आपको इतनी स्पीड से दोस्तों किसी भी पिंड को, किसी भी उपग्रह को डालना पड़ेगा, फेंकना पड़ेगा, तभी दोस्तों ये पृथ्वी के बाहर गुरुत्वा गुरुत्वा क्षेत्र के बाहर दोस्तों जा पाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए क्वेश्चन अगला क्या आता है, श्वेत प्रकाश में सबसे कम आवृत्ति किसकी होती है? श्वेत प्रकाश दोस्तों आपका जो व्हाइट लाइट होती है, in white light which which colours frequency is minimum. दोस्तों यहाँ पर देखिए कौन से वाले कलर की फ्रीक्वेंसी आपकी मिनिमम होती है, ये लाल की, बैगनी की या नीले की या फिर पीले की। आपको श्वेत प्रकाश का मतलब पता होगा दोस्तों, जिनमें जिनमें आपके सात रंग होते हैं, बैनी या पिनाला करके आपको बताया था। इनमें दोस्तों यहाँ पर देखिए श्वेत प्रकाश में जो आपका सबसे ज़्यादा आपकी वेवलेंथ होती है दोस्तों वो होती है लाल कलर की, रेड रंग रंग की होती है दोस्तों। तो लाल की दोस्तों वेवलेंथ वेवलेंथ यहाँ पर ज़्यादा होगी तो फ्रीक्वेंसी क्या होगी, सबसे कम हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर आपका ए वाला सही हो जाएगा, क्योंकि आपको मालूम होगा दोस्तों फ्रीक्वेंसी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है किसके, तरंग दैर्ध्य के दोस्तों लैम्डा की, अर्थात वेवलेंथ की। तो जितनी ज़्यादा वेवलेंथ होगी दोस्तों उतनी ही उतनी ही कम फ्रीक्वेंसी होगी। इसी के विपरीत यदि आप बैगनी की बात करें दोस्तों, बैगनी का क्या होता है, यदि आप बैगनी की बात करें दोस्तों, बैगनी का वेवलेंथ कम कम होती है, अर्थात तरंग दैर्ध्य कम होती है, इसलिए इसका ज़्यादा प्रकीर्णन होता है। तो फ्रीक्वेंसी की बात करेंगे ज़्यादा की दोस्तों, तो ज़्यादा आपकी बैगनी की हो जाएगी और कम आपकी लाल की हो जाएगी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, किसी लेंस की फोकस दूरी माइनस दो मीटर है तो उसकी क्षमता क्या होगी। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको बताना कि what is the power of the lens whose focal length is minus two metre. सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको पता होना चाहिए यदि आपका माइनस में फोकस दूरी है तो लेंस क्या होगा, लेंस की प्रकृति आपको पता होनी चाहिए दोस्तों, ये आपका अवतल लेंस होगा। कभी क्वेश्चन आपका दे दिया जाता है कि यदि फोकस दूरी माइनस है तो बताइए प्रकृति क्या होगी लेंस की। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों लेंस की पावर, जो आपकी पावर होती है दोस्तों, क्षमता होती है, होती क्या पहले आपको पता होना चाहिए। कोई भी लेंस दोस्तों क्या करता है, किरणों को या तो अभिसारित करता है या फिर आपका अपसारित करता है, मतलब उनको मोड़ता है या फैलाता है। तो ये दोस्तों आपका यहाँ पर यही गुण आपका क्या कहलाता है, ये गुण आपका दोस्तों पावर कहलाता है, क्षमता कहलाता है। तो P बराबर आपका होता है वन अपॉन एफ, ये आपको मालूम होगा। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपको दिया है एफ का मान माइनस दो, तो वन अपॉन माइनस दो कर देंगे आप दोस्तों, मीटर में आपको दिया है, तो ये आपका दोस्तों माइनस ज़ीरो पॉइंट दो, माइनस ज़ीरो पॉइंट पाँच हो जाएगा दोस्तों। इतने इतने में काहे में आएगा दोस्तों, ये डायप्टर में आएगा, डी में आएगा, तो ऑप्शन नंबर आपका सी वाला सही हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए डायप्टर दोस्तों मालूम होना चाहिए आपको, लेंस की क्षमता का मात्रक होता है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी पता होना चाहिए, यहाँ पर देखिए आपको मीटर में हमेशा आपको दिया रहना चाहिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर देखिए वन डायप्टर बराबर आपका वन प्रति मीटर दोस्तों आपकी फोकस दूरी होती है। तो आपको ध्यान देना है जब भी आपका यहाँ पर मात्रक दिया होगा, यहाँ पर तो आपको मीटर में दिया, कहीं कहीं पर आपको सेंटीमीटर में दिया रहता है, तो आपको ध्यान देना है दोस्तों लेंस की क्षमता मीटर में आप देखेंगे। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, किसी विद्युत बल्ब के तंतु में 10 मिनट ज़ीरो पॉइंट पाँच एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है, तो विद्युत परिपथ में प्रवाहित आवेशों की आपको दोस्तों मान बताना है। If zero point five ampere current produce in a filament with ten minute, आपको बताना produced charge in current circuit. दोस्तों यहाँ पर देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आपको पता होगा Q बराबर क्या होता है दोस्तों, Q बराबर I T होता है, अर्थात किसी भी परिपथ में कुल आवेशों का मान कितना होता है, जितनी देर तक आपने धारा को प्रवाहित किया गुणा समय। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों धारा को प्रवाहित किया आपने कितने तक, 0.5 एम्पियर आपने धारा प्रवाहित की गुणा समय कितना लिया आपने दोस्तों। अब देखिए समय हमेशा ही आपको दोस्तों सेकंड में देखना पड़ता है, धारा को आप एम्पियर में देखेंगे और समय को दोस्तों आप सेकंड में देखेंगे। यहाँ पर देखिए आपको मिनट में दिया है, तो यही कन्फ्यूजन बार बार गलती करते हैं लोग। यहाँ पर आप क्या करेंगे दोस्तों, 10 मिनट बराबर आपका 600 सेकंड हो जाएगा, तो आप 600 से गुणा कर दीजिए, तो 0.5 गुणा 600 क्या होगा दोस्तों, ये आपका 300 कूलाम हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका सी वाला 300 कूलाम आपका सही हो जाएगा। कूलाम का मतलब आपको पता होगा दोस्तों, कूलाम आवेश का मात्रक होता है, तो आपका सी वाला सही हो जाएगा। हर चीज़ को आप नोट करते रहेंगे दोस्तों, फॉर्मूले को भी नोट करेंगे, मात्रकों को भी नोट करेंगे, और यदि कोई कन्फ्यूज़न रहा तो वो भी आप दोस्तों नोट कर लेंगे, क्योंकि आप बाद में पूछ सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, 12 वोल्ट विभवांतर के दो बिंदुओं के बीच दो कूलाम आवेश को ले जाने में कितना कार्य करना पड़ेगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों न्यूमेरिकल बेस पे। Work done between two coulomb charge thrown 12 volt. दोस्तों यहाँ पर देखिए यदि आपको कहीं भी विभवांतर के बीच में यदि आपको चार्ज को ले जाना है तो उसके लिए आपको एक बल, एक कार्य करना पड़ता है दोस्तों, क्योंकि वहाँ पर एक विभवांतर होता है, विभव में अंतर होता है, तो उसके लिए आपको एक कार्य दोस्तों अप्लाई करना पड़ता है। तो यहाँ पर ये कार्य कितना होगा आपको बताना है। दोस्तों आपको पता होगा V इक्वल टू क्या होता है दोस्तों, यदि आप विभवांतर कार्य और आवेश में संबंध देखेंगे तो V बराबर W अपॉन क्यू होता है, अर्थात जो आपका विभवांतर होता है दोस्तों वो किए गए कार्य बट्टे आवेश के बराबर होता है। तो यहाँ से आप निकालेंगे W बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, वज्र गुणा करेंगे तो आपका W बराबर आपका आ जाएगा दोस्तों V इंटू क्यू। तो आप यहाँ पर देखिए विभवांतर गुणा आवेश कर देंगे तो बारह आपका विभवांतर वोल्ट में दिया है, कूलाम आपको आवेश भी आपको कूलाम में दिया है तो आपको कुछ बदलने की आवश्यकता नहीं है। तो बारह दूनी चौबीस आपका दोस्तों सीधा सीधा चौबीस आपका जूल में आ जाएगा, क्योंकि कार्य का मात्रक आपका जूल होता है, तो चौबीस जूल आपका ऑप्शन नंबर ए वाला सही हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर देखिए जब भी आप न्यूमेरिकल क्वेश्चन करेंगे तो हम हमेशा आपको यहाँ पर ध्यान देना है जो आपका मात्रक है मात्रक काहे में दिया है, क्योंकि बहुत बार कन्फ्यूजन आपका मात्रक में गलती होती है, तो मात्रकों को आप खासतौर पर देख लेंगे। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, देखिए परिपथ में कुल आपको प्रवाहित होने वाली धारा बतानी है, टोटल करंट इन सर्किट आपको बतानी है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर देखिए परिपथ को आप ध्यानपूर्वक पहले देखेंगे, यहाँ पर आप ओम का नियम लगा के दोस्तों निकाल लेंगे। देखिए परिपथ में दोस्तों आपका चार ओम यहाँ पर दिखता है, आर वन है ये, और वैसे दोस्तों आपका बीस ओम का बल्ब यहाँ पर आपको दिखता है आर टू। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर देखिए जब आप कोई बल्ब लगाते हैं तो वो भी क्या करता है दोस्तों, वहाँ पर रेजिस्टेंस क्रिएट करता है, अर्थात प्रतिरोध वहाँ पर लगाता है। तो प्रतिरोध को आपको दोनों का देखना है दोस्तों। और यहाँ पर एक बैटरी आपकी दिखती है दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए बैटरी का जो वोल्टेज था दोस्तों यहाँ पर छः था, लिखना भूल गए, तो छः वोल्ट यहाँ पर दोस्तों, छः वोल्टेज की बैटरी यहाँ पर लगी है। तो आपको क्या दिया है दोस्तों, वोल्टेज आपको दिया है, आपको प्रतिरोध दिया है और आपको धारा निकालनी है। आप सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ के प्रतिरोध आपके कौन से वाले क्रम में जुड़े हुए हैं, प्रतिरोध दोस्तों आपके श्रेणी क्रम में है, तो इसीलिए आप पहले कुल प्रतिरोध निकाल लेंगे, आर एस निकालेंगे टोटल दोस्तों, ये आपका होगा R one plus R two, क्योंकि आपको अब दोस्तों यहाँ पर देखिए आपका R one plus R two कितना आ जाएगा दोस्तों, चार धन बीस करेंगे तो आपका चौबीस ओम दोस्तों आपका आ जाएगा। तो आप कह सकते हैं आपका जो आर एस आ गया दोस्तों आपका चौबीस ओम में आ गया, क्योंकि ओम आपका दोस्तों प्रतिरोध का मात्रक होता है। अब आप क्या करेंगे, आपको करंट निकालना है दोस्तों, धारा निकालनी है, तो आपका आई बराबर होता है, ओम के नियम से देखेंगे दोस्तों आपका वी बराबर I R होता है, तो आई बराबर आपका वी बट्टे आर हो जाएगा। तो वी आपका दोस्तों दिया है आपको कितना, चार छः छः दिया था दोस्तों, तो छः बट्टे चौबीस आप करेंगे दोस्तों तो आप काटने पर एक बट्टा चार मिलेगा आपको। तो एक बट्टा चार काहे में आएगा, एम्पियर में। अब यहाँ पर देखिए एक बटा चार को आप काटेंगे दोस्तों तो आप जीरो पॉइंट दो पाँच यहाँ पर लिख सकते हैं, तो जीरो पॉइंट दो पाँच आपका दोस्तों इतने एम्पियर में धारा आ गई, तो ऑप्शन नंबर आपका बी वाला सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप इन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे बहुत ही आसानी से। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए आपने देखे महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपने यहाँ पर भौतिक विज्ञान के देखे, और भी जो क्वेश्चन है उनको आपको लगातार बताते रहेंगे, हमारे साथ भी बने रहेगा दोस्तों, और वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। ओके thanks, जय हिंद जय भारत।